हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल मम्मी किचन में। तो आज हम बनाने वाले हैं cake. तो हम cake बनाने के लिए हमने लिए है ये टाइगर बिस्कुट, ये डेयरी मिल्क है और हमने ये बेकिंग पाउडर लिए हैं। ये दो चम्मच के करीब हमने चीनी ले लिए हैं, एक कप हमने दूध लिए हैं। आप चाहे तो इसके जगह पर कोई भी बिस्किट ले सकते हैं। तो चलिए हम सारे सारे सामान को साइड करते हैं और बिस्किट को खोल लेते हैं। हमने सारे बिस्कुट को खोल लिए हैं। अब एक मिक्सी का जार ले लेते हैं। मिक्सी का जार ले लिए हैं। अब सारे बिस्कुट को हम इसमें दो टुकड़ों में तोड़ कर रख देते हैं। तरह से हम सारे बिस्कुट को दो टुकड़ों में तोड़ हमने सारे बिस्कुट को तोड़ लिए हैं।
कर रख देंगे।
इसमें चीनी भी ऐड कर देते हैं। हमने चीनी इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इसको मिक्सी मिक्सी में ग्राइंड कर लेते हैं।
हम
हमने सारे बिस्कुट को पीस लिए हैं। पीस कर एक फाइन पाउडर बना लिए हैं। अब इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो हमने सारे बिस्कुट एक बाउल में निकाल लिए हैं। इसमें बेकिंग पाउडर का हम यूज़ कर देते हैं। एक चम्मच हमने इसमें बेकिंग पाउडर रख देते हैं, छोटा वाला चम्मच से। इसमें थोड़ा थोड़ा दूध रख कर हम मिक्स कर लेते हैं। देखिए इसी तरह से मिक्स करना है, एक ही तरफ़ से मिक्स करना है इसको। हमारा बैटर रेडी हो गया है। देखिए इसी तरह का हमारा बैटर चाहिए। हमारा बैटर तैयार हो गया है। हम इसको साइड करते हैं, एक बाउल ले लेते हैं। हमने एक बाउल ले लिए हैं, इसको हम ग्रीस कर देते हैं। ऑयल से हम इसको ग्रीस कर लेते हैं। आप इसके जगह पर कोई भी cake टिन ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमने इसको ग्रीस कर लिए हैं। अब इसमें एक सादा पेपर को रख देते हैं। इसमें हम एक सादा पेपर को रख देते हैं और इसको भी हम ग्रीस कर लेते हैं। आप इसके जगह पर बटर पेपर का यूज़ कर लीजिएगा। आपके पास बटर पेपर नहीं होगा तो इसी तरह कोई सादा पेपर ले लीजिएगा। इसको भी हम अच्छे से ग्रीस कर देते हैं। बहुत आसानी से cake बाहर आ जाता है। तो देखिए हमने इसको कितना अच्छा से ग्रीस कर लिए हैं। अब इसमें जो हमने बैटर बना कर रखा था इसमें ऐड कर देते हैं। को हम इसमें ऐड कर देते हैं। देखिए इसी तरह हम सारे बैटर को हम इसमें ऐड कर देते हैं। देखिए हमने सारे बैटर को इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इसे हम थोड़ा सा टाइप कर लेते हैं कि हमारा एयर बॉल्स जो हो बाहर निकल जाए। अब हम एक कढ़ाई ले लेते हैं। हमने कढ़ाई ले लिए हैं, इसको हाई फ्लेम पर रखे हैं। इसके अंदर एक प्लेट रख देते हैं। देखिए आपके पास स्टैंड होगा तो स्टैंड का यूज़ कर लीजिएगा, नहीं तो इसी तरह कोई भी प्लेट रख सकते हैं। इसको हम ढक्कन ढक देते हैं और पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर इसको हीट होने के लिए रख देते हैं। हमारा कढ़ाई हीट हो गया है, पाँच मिनट हो गया है, हमारा कढ़ाई हीट हो गया है। अब इसमें हम cake के बैटर को रख देते हैं। इस cake को बनाने के लिए तीस से पैंतीस मिनट लग जाता है। इसको लो फ्लेम पर हम बनाएंगे। इसको ढक देते हैं।
तीस से पैंतीस मिनट हो गया है, हम cake को चेक कर लेते हैं। तो देखिए, लगता है हमारा cake बन गया है। एक टूथपिक के मदद से इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, एकदम क्लीन आ रहा है। आपके टूथपिक में लग जाए तो फिर पाँच मिनट लो फ्लेम पर बना लीजिएगा। अब इसको हम बाहर निकाल देते हैं ठंडा होने के लिए। हमने cake को बाहर निकाल दिए हैं, गैस को फ्लेम को ऑफ़ कर दिए हैं। अब इसको ठंडा होने के लिए दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देते हैं। हमारा cake ठंडा हो गया था, अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लिए हैं। देखिए, अब इसको, इसे, इसको सजाने के लिए हम गनाश बना लेते हैं, चॉकलेट गनाश। चॉकलेटी गनाश बनाने के लिए हमने ये दो चम्मच के करीब कोको पाउडर ले लिए हैं। ये दो चम, दो चम्मच हमने ऑयल ले लिए हैं। ये दो चम्मच हमने चीनी ले लिए हैं। एक कप हम दूध ले लिए हैं। अब एक मिक्सी का जार ले लेते हैं।
हमने
चॉकलेटी गनाश बनाने के लिए हमने ये जार ले लिए हैं, मिक्सी का जार है। इसमें ये कोको पाउडर है, जिस इसमें ऐड कर देते हैं। जो हमने शुगर शुगर रखा था, इसमें ऐड कर देते हैं। हमने जो ऑयल लिए थे, इसमें ऐड कर देते हैं। हमने ये दूध लिए थे एक कप, इसमें आधे ही दूध को हम ऐड करेंगे। और मिक्सी में फिर से इसको, पहले इसको मिक्सी में ग्राइंड करेंगे। तो देखिए हमने इसको मिक्सी में ग्राइंड कर लिए हैं। देखिए इसी तरह को हमको इसको, इसका गनाश चाहिए। देखिए इस तरह से हमको इसका गनाश चाहिए। ये चॉकलेटी गनाश है। अब इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा गनाश तैयार हो गया है। अब हमने cake को दो दो टुकड़ों में कट कर लिए हैं। देखिए अब इसको हम साइड कर देते हैं। इस पर जो गनाश हमने बनाकर चॉकलेटी गनाश को रखा था, इसमें लगा देते हैं। देखिए हमने एक तो गनाश चॉकलेट को हमने लगा दिए हैं। अब दूसरा तह भी लगा देते हैं। देखिए इसको भी हम इस पर रख देते हैं। इस पर भी हम इसको लगा देते हैं इस तरह से। हमने इसको गनाश से सजा दिए हैं। अब इसको हम चॉकलेट से सजा देते हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। हमने cake को सजा दिए हैं ये डेयरी मिल्क चॉकलेट से और हमने ये जेली चॉकलेट से इसको सजा दिए हैं। अब हम इसको काट कर आपको दिखाते हैं। देखिए हमने इसको काट लिए हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले रेसिपी में। बाय।